Hello students, welcome back to my YouTube channel. Students, आज हम सीखेंगे copper nitrate का फॉर्मूला लिखना। काफ़ी स्टूडेंट्स को इसमें प्रॉब्लम आती है, तो आज उस प्रॉब्लम को हम शॉर्ट आउट करेंगे। स्टूडेंट्स प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि उनको भी ये फॉर्मूला आ जाए और भी नाइन्थ क्लास का पूरा सिलेबस है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो को। बेटा आपको अगर copper nitrate का फॉर्मूला लिखने को आ गया, ठीक है, तो या तो स्पेशली कई बार आपको मेंशन करेंगे कि कॉपर जो है आपको क्या करना है, copper nitrate के फॉर्मूले में स्पेशली मेंशन करके आएगा कॉपर सेकंड ऐसे लिख के और नाइट्रेट, या फिर कॉपर फर्स्ट लिख के नाइट्रेट का फॉर्मूला। तो उसमें तो आपको कंफ्यूजन की ज़रूरत नहीं है। आपके पास क्या है, कॉपर सेकंड में सी यू क्या है टू पॉजिटिव और यहाँ पर फर्स्ट में क्या है सी you one positive आए, ठीक है। लेकिन अगर आपको सिंपल लिखा आया copper nitrate का फॉर्मूला लिखना है आपने, तो हमेशा आपने क्या करना है, ये सेकंड वाला ही यूज़ करना है। तो कैसे लिखते हैं इसको, देखो सी यू और एन, नाइट्रेट क्या होता है एन ओ थ्री। यहाँ पर आप देखो ये क्या होता है मेटल और ये क्या होता है नॉन मेटल, ठीक है। तो नाइट्रेट का मैं आपको यहाँ भी दिखा देती हूँ नाइट्रेट का फॉर्मूला ये रहा, ठीक है। तो ये है पॉलीएटॉमिक आयन नाइट्रेट, क्यों? क्योंकि इसमें दोनों देखो आप कैपिटल है। पॉलीएटॉमिक आयन क्या होता है, दो कैपिटल वर्ड्स अगर यूज किए, यहाँ पर देखो एन भी कैपिटल है, ओ भी कैपिटल है, तो इसको आप पहचान सकते हो ये क्या है पॉलीएटॉमिक आयन। अब यहाँ पे हम यूज करेंगे इनकी वैलेंसीज, तो कॉपर की वैलेंसी हमारी क्या है टू, ठीक है, पॉजिटिव, और इसकी कितनी है वन नेगेटिव। यहाँ आप देखो। उसके बाद आपको पता है हम क्या करते हैं, criss cross method. Criss cross method में सी यू के नीचे हमारा क्या आ गया वन और एन ओ थ्री के नीचे हमारा आ गया टू। मैंने ब्रैकेट क्यों लगाया, क्योंकि पॉलीएटॉमिक आयन है, पॉलीएटॉमिक आयन में हमें हमेशा ब्रैकेट लगा के उसकी वैलेंसी जो भी उसके नीचे हमने नंबर्स लिखना है उसको शो करना है। या फिर हम इसको सिंपल लिख सकते हैं, नीचे के वन का मतलब कुछ नहीं, तो हम क्या लिख देंगे इसको C U N O three whole bracket two. ये हो गया हमारा copper nitrate. Okay students, I hope आपको समझ आ गया हो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। Okay students.